रुनान बंध यानि आप में मौजूद शारीरिक यादाश्ट ये खून के रिष्टों से हो सकती है, ये यौन संबंधों से भी हो सकती है, शरीरिक यादाश्ट बना लेता है, इसे जनेटिक मेमरी कहना ठीक नहीं होगा, रुनान बंध माबाप से बच्चों में आने वाले अन्ष का असर नहीं है, ये उस स्थर पर नहीं होता, वंच से जुड़ा यादाश्ट का एक स्थर होता है, आपकी तवचा का रंग, नाक का आकार, आप कैसे बने हैं, आपकी जाती क्या है, ये अलग चीज़े हैं, बात बस ये है कि, अगर आप किसी का हाथ भी पकड़ेंगे, तो रुनान बंध बन जाएगा, इसलिए भारत में लोग ऐसे मिलते हैं, वो ऐसे नहीं करना चाहते हैं, वो ऐसे प्रेम करते हैं, और कई चीज़े हैं, वो कुछ पदार्थ नहीं देंगे, ना कोई आपको नमक देगा, और ना आपसे लेगा, यदि आप उन्हें नमक देना चाहेंगे, तो वो कहेंगे, यहां रखिये, वो आपके हाथ से नहीं लेना चाहेंगे, तिल के बीज, वो आपसे नहीं लेंगे, कुछ प्रकार की मिटी नहीं नहीं लेगा, आप किसी को मिटी देना चाहते हैं, कोई भी मिटी, कुछ रीती रिवाजों में मिटी दी जाती है, आप नीचे रखते हैं, मैं इसे नीचे से ले लूँगा कभी किसी के हाथ से नहीं क्योंकि आपका रुनान बंद बन जाएगा क्योंकि इस संस्कृति में हमेशा बंधन न बनाने और जीवन के बंधन को कम से कम रखने की जागरूपता है बस जितना जरूरी हो क्योंकि आप अपनी मुक्ति की दिशा में काम कर रहे हैं तभी ये जागरूपता और ये समवेदनाएं आई हैं तो शरीर हर तरह की नजदी की याद रखता है ना सिर्फ दूसरों के शरीर के साथ किसी भी तरह की भौतिक पदार्थ के साथ भी इसे याद रहती है कुछ प्रकार के पदार्थ ऐसा ज्यादा कर पाते हैं कुछ दूसरी चीज़ें कम कर पाती है तो इसलिए हम यहाँ मंदिर में कलेश नाशन करते हैं क्या आपने ये किया है? अगनी सनान? यानि अगर आप पानी सना कर साथ नहीं हो पा रहे हैं तो हम आपको जला रहे हैं तो कलेश नाशन विभिन प्रकार की भौतिक यादों को जलाने का एक तरीका है जो हमने एक अठा की है सिर्फ रिष्टे नहीं बस संपर्क में आने से बस कई चीजों के संपर्क में आने से लोग, स्थितियों, माहौल कई चीजों से ये शरीर यादें जमा करता है एक हद से ज्यादा शारीरिक यादें जमा हो जाएं तो एक स्थर का भ्रहम पैदा करती है कन्फ्यूजन यहाँ नहीं ये कन्फ्यूजन अलग है ये भ्रहम आपने कमाया है शारीरिक भ्रहम अलग होता है अगर शरीर भ्रहमित है तो वो आराम में नहीं आ सकता कई लोगों ने देखा होगा कुछ दिन आपका शरीर भ्रहमित होता है क्या आपने ये देखा है आप जहां भी बैठते हैं, ऐसा होता है, दूसरे दिन आप बैठते हैं, आँ, तो हमने शुद्धी के लिए अलग-अलग प्रणालिया बनाई, एक होता है अगनी स्नान, दूसरा वायु स्नान, सच में, बेशक, पानी का स्नान रोज होता है, एक समय था, जब मैं बहुत साधना करता था, तब मैं एक दिन में पाँच से साथ बार नहाता था, क्योंकि आपका सिस्टम इतना समवेदन शील हो जाता है, आप इस कुशन पर बैठेंगे, तो आप जान जाएंगे, कि ये आप पर क्या असर डाल रहा है, तो आप इसे धोना चाहेंगे, कम से कम खुद पर सिर्फ पानी डाल कर, पांच से साथ बार, दिन में साथ बार, ये तय नहीं किया जाता, मुझे पांच या साथ बार नाना हैं, जब भी आपको अहसास हो, कई योगी रोज कम से कम दो बार नहते हैं आम तोर पर नदी में डुपकी कम से कम एक बार पहते पानी में डुपकी ताकि आप साफ हो जाएं और दक्षिनायन से उत्तरायन के बदलाव में जो अभी और फिर से उत्तरायन से दक्षिनायन जो जून जुलाई में होता है उन दिनों ट्रॉपिकल देशों में हवाएं तेज होती हैं कम से कम भारत में भारती उप महाद्वीप में हवाएं तेज होती हैं तो ऐसी सरल प्रक्रियाएं हैं जिन में आप हवा में खड़े होते हैं ताकि आपको वायुस्नान मिले, हवा में नहाना, आप देखेंगे, इससे अद्भुत फायदा होगा, आप ऐसा करके देखें, जब तेज हवा चल रही हो, तब कुछ धीला पहन कर, बसादे गंटे वहां खड़े रहें, इसके प्रती सचेत होकर, आखें बंद करके, इस तरह और पीछे से, ताकि आपके उपर से काफी हवा गुजरें, घर आकर आप काफी हलका और बहतर महसूस करेंगे, शायद आपको ये पता नहीं होगा, सभी सन्यासी, साधू और सन्यासी, हमेशा बहुत पतली मिट्टी, लाल मिट्टी से, अपने कपड़े रंगते हैं, फूरे आश्रम को, उस रंग से रंगा गया है, क्योंकि हमने बस मिट्टी का इस्तिमाल किया है, ठीक है? मिट्टी और एक तरह की गोंद पेंट की तरह चिपकने के लिए, आश्रम की सभी मारतें, इसी तरह रंगी गई हैं, और सभी साधू, सन्यासी, जो आध्यात्मिक पत्पर हैं, वो अपने कपड़े लाल मिट्टी से धोते हैं, छानी हुई मिट्टी से धोते हैं, इसी दख्ध होने चाहिए, या हमेशा इसे मिट्टी से धखना चाहिए, ताकि आपका रुनान बंध सिर्फ धर्ती के साथ हो, ना कि आसपास के लोगों के साथ, ना कि आसपास की चीजों के साथ, बस धर्ती के साथ, ये ठीक है, क्योंकि अगर आप वैसे कपड़े पहनेंगे, यहाँressoil यो मिट्टी शब्द का दूसरा मतलब है अगर आप मिट्टी वाले कपड़े पहनेंगे नहीं, वैसे नहीं लाल मिट्टी से रंगे हुए अगर आप वो कपड़े पहनेंगे तो एक तरह से शरीर को याद रहेगा कि वो कहां से आया है और कहां जाएगा तो जो लोग आध्यात्मिक पत्पर हैं वो हमेशा लाल मिट्टी में डुबोए कपड़ों का उप्योग करते हैं आपको पता नहीं चलेगा ऐसा महसूस नहीं होता पर वाकई वही रंग है असल में सफेद कपड़ों को मिट्टी का रंग दिया जाता है क्योंकि उन्हें लगातार बारीक मिट्टी से धोया जाता है तो रुनानुबंद को धोने का एक तरीका है मिट्टी से स्नान करना तो जीवन में जब भौते की आदास्त खुद के ऊपर परतों में चड़ने लगती है तो इससे शारेरिक स्तर पर एक उलजन पैदा होगी इसके कारण थोड़ी बेचैनी होगी उत्साह की कमी होगी किसी भी चीज में भागिदारी की कमी होगी मानो आप जीते जी सब कुछ जान गए है आपको जीवन का जानकार जीवन पूरा होने के बाद बनना चाहिए जीवन पूरा होने से पहले आपको उसका जानकार नहीं बनना चाहिए है ना पर ऐसा ही होगा यानि आदाश्त की कई परतों के कारण आप आसपास की चीजों के प्रती एक तरह ऐसे कम जीवन्त हो जाएंगे यही हमारी चिंता है कि आप कम जीवन्त न हो जाएं